Hi, good morning to all of you. जय हिंद, आप सभी का स्वागत है। This is Chandramouli in front of you और हम मिल रहे हैं mad over maps में। कोशिश की जा रही है कि आपको हर चीज दे दी जाए जिससे एग्जाम आपको आसान लगने लगे, प्रिपरेशन में मजा आने लगे, और यही चेष्टा हम सभी की है। आइए शुरुआत करते हैं आज के सेशन की। And I must tell you few of the things. एक तो एक चीज अभी भी चल रही है, आईपीएल की Free Test Series सबके लिए चल रही है, तो जिनको भी टेस्ट देना बाकी रह गया है अभी भी दे सकते हैं। ऐप डाउनलोड करिए और आराम से परीक्षा दे सकते हैं आप। सारे टेस्ट फ्री हैं, पॉलिटी, हिस्ट्री, geography के। सीएमसी कोड डालेंगे आप जैसे ही सारा फ्री आपको दिख जाएगा। CMC is my code. Plus environment course already चल रहा है प्लस कोर्स पे, और यहाँ सारे शिक्षक कोशिश कर रहे हैं आपको बेस्ट देने की। कॉम्बो एक्सटेंशन वीक के बारे में हम आपको बता दें जरा सा। If you take 12 months of subscription of combo, आप देखेंगे कॉम्बो में आता है आपका जीएस भी और ऑप्शनल भी। अगर आप लेते हैं तो आपको 3 महीने का एक्सटेंशन मिल रहा है। अगर आप 24 महीने का लेते हैं तो 6 महीने का एक्सटेंशन मिल रहा है। सीएमसी कोड पे आप ये कर सकते हैं। कॉम्बो एक्सटेंशन वीक का फायदा क्या है, 12 महीने का आप लेते हैं तो 55516 में पड़ रहा है, 24 महीने का आप लेते हैं तो 77676 मिल रहा है, और उसमें 6 महीने का एक्सटेंशन भी मिल रहा है। मतलब जीएस और आपका ऑप्शनल लगभग सब कुछ तैयार हो रहा है। गुड मॉर्निंग, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का। और all India prelims mock test हो रहा है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों है, मई 15 को, तो रजिस्टर कर लीजिए अभी इसके लिए। और सेंटर्स देख लीजिए हमारे, दिल्ली एनसीआर में हो रहा है, प्रयागराज में है, जयपुर, पटना, पुणे, हैदराबाद, भोपाल, कोलकाता, चेन्नई, लखनऊ, बेंगलुरु, यहां टेस्ट हो रहा है। तो आप ऑफलाइन भी जाके दे सकते हैं, एक अनुभव ले लीजिए ऑफलाइन बैठने का भी, और यहां पे ऑनलाइन भी दे सकते हैं। सीएमसी कोड डाल के आप एनरोल कर लीजिए अभी, बड़ा अच्छा मौका है ऑफलाइन में बैठने का भी, और लाभ उठाइए इन चीजों का। आपका कॉम्बैट होने वाला है मई 22 को, कॉम्बैट होने वाला है, उसके लिए आप रजिस्टर कर सकते हैं। ग्यारह तारीख, ग्यारह बजे ही होगा, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ मई 11 बजे अल्ट्रा कॉम्बैट होगा। एक घंटा आपको निकालना है, इसके लिए आप देख सकते हैं। लाइट सब्सक्रिप्शन में आपको मिलते हैं खूब सारे test, and I must tell you these test are 28 test in 3149, 56 test in 4409। लाभ उठा सकते हैं आप इन टेस्ट का भी। और लास्ट में प्रोग्राम है उनके लिए जो दे रहे हैं इस बार का इंटरव्यू, और उम्मीद है आप लोगों से रूबरू होंगे हम अगले साल इंटरव्यू में ही, और मॉक इंटरव्यू जब लेंगे तब आप समझेंगे कि आखिर क्या वहां का धारणा रहती होगी उस बोर्ड की। देख सकते हैं बहुत ही एक एक्सपीरियंस बोर्ड है, अलॉन्ग विद एजुकेटर्स, बहुत डायनेमिक मिक्स एक बना देता है ये। और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में जिनको लेना है कॉम्बो या आइकॉनिक, आप एक बार मैसेज करेंगे हमको टेलीग्राम में, तभी लीजिएगा। My code is CMC. Why I am saying so is because आपको फिर हम अपने ग्रुप में डाल लेंगे ताकि we can start with the preparation, 7 days of target, 7 days of stock taking, questions and whatever notes I have. तो आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में आपको वैसे भी पर्सनल कोच मिलेगा, मेंस कोच से प्रैक्टिस मिलेगा, study plan and open house with educators, ये ऐसे भी आपको मिलेगा। और पैसा पूरा एक बार में नहीं देना होता है, आप आराम से अपना आप आराम से अपना ईएमआई बना सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं। ये टेलीग्राम चैनल, इसको फॉलो कर सकते हैं। आइए, स्वागत है आपका सेशन में। चालू करने से पहले, हाँ ठीक है, अभी इसका जवाब देख लेते हैं। आ, कहा जाता है कि यस्य नास्ति स्वयं प्रज्ञा शास्त्रम किम करिष्यति। अगर आपकी खुद की बुद्धि नहीं है तो आपका शास्त्र पढ़ाई कुछ नहीं कर सकती। स्वयं प्रज्ञा नहीं है तो शास्त्र आपका कुछ नहीं कर सकती। और ये कमेंट्स को देखते हुए भी ये श्लोक चलता है और हालांकि चीजों को जो घटित हो रही है उसको देखते हुए भी चलता है। जिसकी स्वयं की प्रज्ञा नहीं है उसको आप कुछ भी कर लीजिए, शास्त्र दे दीजिए, पढ़ाई दे दीजिए, कुछ दे दीजिए, उसका वो कोई लाभ नहीं ले सकता। उसका क्या करेंगे? वैसे ही अगर आप नेत्रविहीन हैं तो शीशे का शीशा आपको क्या दिखाएगा? तो सिंपल सी चीज है, और अगर समझ सके तो डीपर मीनिंग है, नहीं समझ सके तो खैर शास्त्र भी नहीं समझा सकता। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का, और देखिए बुरा मत मानिएगा, इन शास्त्रों और श्लोकों की तरह हम बहुत चीजों का आंसर दे देते हैं, आपको पता भी नहीं चलता होगा। खैर ये तो आज हिट कर गया। तो गुड मॉर्निंग एवरीवन, जय हिंद, स्वागत है आप सभी का। फिर से चालू करते हैं आज का सेशन। देखिए हम लोग अभी कहीं ना कहीं ढूंढ रहे थे सारे केव्स, और हम चाहते थे कि सारा केव्स आर्किटेक्चर एक बार कर लें। Good morning, good morning everyone. Cave architecture हम इसलिए करना चाहते हैं क्योंकि prelims में आता है प्रश्न, और दूसरा जब आप मेंस के लिए भी बैठेंगे तो you can understand some differences between the periods. जब हम मीजोलिथिक का बात कर रहे थे, जब हम अजंता का बात कर रहे हैं, जब एलोरा का बात कर रहे हैं, तो दिमाग में कुछ आइडिया बना रहेगा। इसीलिए हम केव्स पे थोड़ा समय दे रहे हैं, और ये प्रश्न आते हैं, ज्योग्राफिकली भी इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। तो एक मैप अभी आपके सामने है, आराम से देखिएगा, एक मैप आपके सामने है जिसमें कुछ चीजें लिखी हुई हैं, हमने ऑलरेडी कुछ तो कर रखा है। फॉर एग्जाम्पल बादामी हमने देख रखा है, अजंता एलोरा हमने देख रखा है, हमने लगभग एलिफेंटा को भी देख रखा है। एक इमेज आपको हम बस दिखा रहे हैं आज, देखिएगा। अभी हमें जो करना बाकी रह गया है वो है उदयगिरी, गुंटुपल्ली, हमने अभी नीचे का महाबलीपुरम कर लिया है। We have still to do Sittanavasal caves, हमको कन्हेरी करना है, कार्ला करना है, बेतसे करना है, नासिक करना है, आज भी हम लोग करने वाले हैं। बाघ हम लोग कर चुके हैं ऑलरेडी, उदयगिरी करना बाकी है, बराबर करना भी बाकी है। डोज ऑफ नोट स्टार्ट होगा prelims के बाद, और अभी दो तीन दिन में हम लोग का मैराथन सेशन होगा, probable topics for this year prelims examination, उसी की तैयारी में भी सारा समय जा रहा है। तो कृपया करके कुछ दिन के लिए और सह लें, उसके बाद हम लोग वापस से सब चीजें चालू कर देंगे। आइए, आज स्वागत है आपका। वाह, क्या केव लग रही, कोई बता सकता है क्या कौन सी केव है ये? बना तो बढ़िया लग रहा है, बना तो बढ़िया है, कौन सा केव लग रहा है आपको? Any answer from your side, बताएं कौन सा लग रहा है?
देखिए हिरन रिवर आपकी जो नर्मदा की ट्रिब्यूटरी वही है, आपका उसी के आसपास है। हिरौन या हिरन कहते हैं, एच I R N या हिरौन भी उसको लिखते हैं। ये नर्मदा की आपकी ट्रिब्यूटरी भी है। हाँ, अब गुजरात में भी अगर छोटी नदी आपको हिरन मिल रही है तो वो अलग, क्योंकि हिरन यहां पे आपका इस तरफ पड़ती है, टुवर्ड्स the east पड़ेगी। बराबर केव्स, बराबर केव्स का आ चुका है आंसर। देखिए कौन से केव है भाई, बिल्कुल बराबर हिल्स है। The Barabar hills embraces that architecture जो आज तक बहुत प्रिस्टीन ब्यूटी में बना हुआ है। और ये चार केव का क्लस्टर है। वो कौन से केव हैं? Lomas Rishi cave, Sudama cave, Vishwakarma cave, Karan Chopar caves. चार केव को सम्मिलित करके एक बराबर केव बना। और बराबर केव कहां है? बोध गया से लगभग 40 किलोमीटर आप चलेंगे तो आपको मिल जाएगा Barabar caves on the Barabar hills. These caves are carved out from a monolithic granitic rock. तो मोनोलिथिक भी है। प्रश्न पहला मिल चुका है कि क्या मोनोलिथिक है? हाँ बिल्कुल है monolithic. Barabar caves are situated in the hilly area near Makhdumpur, 25 kilometre south of Jehanabad district, Bihar. 25 kilometre south of Jehanabad district, Bihar. अब आप देखेंगे गया भी आपका डिस्ट्रिक्ट है और आप उससे ऊपर की तरफ चलेंगे तो जहानाबाद भी आपको दिख जाएगा। Barabar caves can be dated back to the third century BC to the times of the Mauryan Empire. तो खैर ये हमें बिल्कुल पता है, अकबर सॉरी अशोका इसको बना रहे हैं। Mauryan empire 322 BC to 185 BC Ashoka इसको बना रहे हैं और बेहतरीन केव का एक आर्किटेक्चर है। किसके लिए है आइए देखते हैं। सुप्रभात, सुप्रभात, स्वागत है आपका। खैर उसको भी देखेंगे, कुछ अगर आपको लोकेशन दिख रही हो तो समझिएगा, हम कुछ एक चीज दिखाना चाह रहे थे। ये वाला जो सेगमेंट है ये आपका बराबर केव वाला बराबर हिल्स है, ये बराबर हिल्स है। और एक सेगमेंट यहां पे भी बना हुआ है जिसका नाम है नागार्जुनी केव्स। तो दो केव लगभग आसपास है, थोड़ी दूरी पे है पर आसपास है। एक आपका है बराबर केव्स और एक है आपका नागार्जुनी केव्स। बराबर केव्स और नागार्जुनी, बराबर और नागार्जुनी केव्स लगभग आसपास है। इसको गोपिया भी कहा जाता है, नागार्जुनी को गोपिया भी कहा जाता है, पर इतना याद नहीं रखना है। ये बराबर, ये नागार्जुनी केव्स है, बस इतना भी दिमाग में रखिएगा। आइए आइए देखते हैं कुछ चीजें। अगर आपसे हम नदी पूछें कि बोधगया, बोधगया या फिर हमारे जो बराबर केव हैं, क्या किसी नदी के आसपास होंगे? आपके पास दिमाग में कोई गया, बोधगया के पास कोई नदी याद है आपको? कोई नदी आपको याद है? आपको बार बार बताया है हमने, वो किसी महान नदी की ट्रिब्यूटरी भी है। कौन बताएगा? प्रणाम प्रणाम, सभी का स्वागत है। बताएं, what do you feel, क्या बोधगया, क्या हमारे बराबर केव्स के आसपास कोई नदी आपको यदि है? नियमा जी का कहना है फाल्गु नदी है सर। बाकी लोग का क्या कहना है?
फुगल, अच्छा आप उल्टा लिखना चाह रहे थे, ठीक है। फाल्गु रिवर है, याद रखिएगा, Phalgu river is there. Phalgu river associated with Bodh Gaya, associated with your Barabar caves. Phalgu river है, इसको याद रखिएगा बिल्कुल। फाल्गु रिवर देखिए निकल रही है और जाके गंगा में जुड़ जाएगी। फाल्गु रिवर बोध गया इसी पे आपको दिख जाएगा और बराबर केव्स भी यहीं से आपको मिलेंगे। ये आप फिर से देखिएगा, ये जो नदी निकल रही थी ये फाल्गु रिवर ही है, ये फाल्गु रिवर ही है, गलती मत करिएगा। फाल्गु रिवर आपके सामने आ चुका है, फाल्गु रिवर। आइए आगे चलते हैं। Barabar caves were constructed by the emperor Ashoka for the use of Ajivika ascetics. तो पहला प्रश्न यह भी बनता है कि किसके लिए बनाई जा रही थी, तो ओरिजिनली इसका जो आइडिया था वो आजीविका सेक्ट के लिए ही था। अभी हम बात करेंगे आजीविका सेक्ट क्या बोलता है। आजीविका सेक्ट याद रखिएगा, प्रश्न prelims में आया हुआ है, पुनः आ सकता है। It was made for the Ajivika sect ascetics, hence it is renowned as the place of origin of the Ajivika sect. Barabar hill caves are Buddhist also, one can also find a few Hindu and the Jain sculptures. अब देखिएगा, अब यहां पे अगर आपको समझ में आएगा कि डेडिकेट किया गया था ओरिजिनली आजीविका सेक्ट को, परंतु यहां पे बुद्धिज्म, जैनिज्म और आगे चल के शायद यहां पे हिंदू स्कल्पचर्स भी दिखते हैं। आजीविका एक ऐसा फिलॉसफी है जो निकल के आ रही है। अगर हम बात करें, it was founded by Gosal Maskari Putra. Gosal Maskari Putra लगभग बुद्धिज्म और जैनिज्म के साथ ही इवॉल्व हो रहा है। सबका अपना अपना नोशन था, आजीविका भी अपना नोशन लेके आए। गोशाल मस्करी पुत्र का जो कि महावीरा के दोस्त थे वो फाइंड कर रहे हैं इसको, and was contemporary of Jainism and Buddhism. बिल्कुल सही बात है, जैनिज्म और बुद्धिज्म का जहां पे चढ़ाव हो रहा था उसी समय आजीविका सेक्ट भी निकल के आया और इसका मानना बिल्कुल अलग था। ये एक विश्वास रखते थे कि नियति ही सब कुछ है। नियति का मतलब जो लिखा है वो होगा, जो लिखा है वो होगा। Ajivika sect is based on the philosophy that the affairs of the entire universe were ordered by a cosmic force called नियति। कोई नियति सेट किया हुआ है, इसीलिए आप कुछ भी करें होगा वही जो लिखा है। आपके कर्म, आपके पुण्य, आपके पाप, ये सब कोई मतलब नहीं है, सिर्फ नियति, जो डेस्टिनी है वही होगा। इसको संस्कृत में कहा जाता है rule of destiny that determined all events including an individual's fate. तो याद रखिएगा, अब आपसे अगर प्रश्न आ जाए कि सर बताइए कि क्या आजीविका सेक्ट नास्तिक फिलॉसफी में है कि आस्तिक फिलॉसफी में है, तो आपका जवाब क्या होने वाला है? आजीविका सेक्ट जो है, जो विश्वास रख रहे हैं, वो नास्तिक की तरफ रखते हैं या आस्तिक हैं? आपका क्या कहना है? और इसमें प्लीज don't mind this, नास्तिक आस्तिक का कॉन्सेप्ट आप बहुत छोटा समझेंगे। नास्तिक आस्तिक का कॉन्सेप्ट बहुत बड़ा है, बहुत ज्यादा बड़ा है, शायद हमारे समझ के भी परे होगा। जितना हम पढ़ें उस हिसाब से बस बात करना चाहेंगे यहां पे, तो याद रखिएगा।
Is this philosophy valid for UPSC? मतलब वैलिड आप एग्जाम के रेफरेंस पे पूछ रहे हैं या किसी और चीज में पूछ रहे हैं? Come on यार। It is one of the schools under Nastik philosophy. It does not believe in the authority of the Vedas. तो क्लियर बात है, वेद की या किसी भी ऐसे आइडल की ये बहुत ज्यादा नहीं विश्वास रखता है, इसीलिए नास्तिक में ही आता है। याद रखिएगा, it does not believe in the Vedas, does not believe in the authority of anything that is mentioned in the Vedas. Ajivikas also believe that all change was illusory. सब मिथ्या है, ये जो चेंज है सब मिथ्या है, ये आसपास सब मिथ्या दिख रहा है, क्योंकि that everything was eternally immobile. सब कुछ स्थित है, सब कुछ जमा हुआ है, जो आपको चेंजेस दिख रहे हैं ये इल्यूजरी हैं, ये मन की कल्पना है आपकी बस, और ये सब कुछ फिक्स था, ऐसे ही होगा, इसीलिए आपको बस दिख रहा है। This school of thought again prominence for some time during the Mauryan rule. खैर सही बात है, आजीविका सेक्ट को इसको दान दिया गया था, ये बराबर केव्स जो है आपके आजीविका सेक्ट के लिए था। हालांकि अगर प्रश्न आए तो यहां पे आपके हिंदू स्कल्पचर्स भी दिखते हैं, यहां पे बुद्धिस्ट के भी हैं, जैन के भी हैं। ये चीज दिखाती है कि कैसे अशोका एक बहुत अच्छे टॉलरेंस, रिलीजियस टॉलरेंस के लिए जाना जाते थे। ये यहां से निकल के आता है बराबर केव्स से। कुछ चीजें और हम आपको बताना चाहेंगे कि इसमें लोमस ऋषि केव है। अभी जिसका आपने एंट्री देखा था वो लोमस ऋषि केव है, वो लोमस ऋषि केव है। और the most popular Barabar cave is the Lomas Rishi cave. The decorative arch above the entrance और द फसाड, मतलब आपने जो आर्च देखा था ना, ये, ये वाला जो आर्च देखा था, this arch that was there was made in the imitation of the wooden architecture of the time. This became a constant feature in the later Chaityas and is known as Chaitya arch. It also continued as a decorative motif in the later temples. खैर आप ये चीज जानते होंगे कि मौर्यन आर्किटेक्चर जब बन रहा था तो वुड पे ही ध्यान था। अब इस समय जो पत्थर पे चीजों को कार्व कर दे रहे हैं या जो पत्थर के रॉक कट आर्किटेक्चर बन रहे हैं वो लंबे समय तक चलने वाले हैं, इसीलिए मौर्यन के हमें बहुत ज्यादा पैलेसेस और ये सब नहीं दिखाई देते हैं, पर जो रॉक कट हैं, जो इंस्क्रिप्शंस हैं, वो हमें बेहतरीन मिलते हैं। ये एक बहुत मजे की बात है जो आपको याद रखना होगा। हाँ, दशरथ के भी है, हालांकि दशरथ ने भी इसमें आप देखेंगे तो दशरथ और अशोका दोनों ने ही इसमें आ, बनाया था, तो दोनों का ही इसमें योगदान भी रहा है बराबर केव्स में, ये भी आप याद रख सकते हैं, अशोका एंड दशरथ। आइए आगे चलते हैं, थोड़ा और देखते हैं। Two kilometre from the Barabar hill caves lie the Nagarjuni hills. अब एक हमने बराबर केव्स देखा जिसमें हमें दिख गए थे चार केव। आगे हम बढ़ते हैं तो नागार्जुनी केव देखते हैं जिसको आप देख सकते हैं। क्या देखिए उस समय का है, खुद सोचिएगा उस समय का है, अभी बीसी चल रहा है उस समय का है, और उस समय भी क्या आर्किटेक्चर या तोड़ के लोग बनाने में लगे हुए हैं, आप खुद सोचिएगा। एक पत्थर है, कोशिश कर रहे हैं इसी को तोड़ के पूरा अंदर बना दे। यह आपका नागार्जुनी केव का है। Since both of them are believed to be from the same time, together they are called as Satghar या सात घर।
सात घर या सतघर, इनको साथ में कहा जाता है। बराबर केव्स को और नागार्जुनी को कहा जाता है सतघर, सतघर। What is the meaning of school of thought? School of thought का मतलब है कि एक ऐसा फिलॉसफी आता है जिसमें सब विश्वास रखते हैं और वो प्रोपगेट उसको करना चाहते हैं। हाँ, नास्तिक मतलब एथीस्ट, एथीस्ट, ठीक है। नहीं नहीं मान्या जी इतना मत जाइए नियति में, कर्म पे भरोसा रखिए, कर्म के ऊपर ही लगभग सारी चीजें आपका बोलती है। आज आप कोई भी चीज उठा के देख लीजिए, स्क्रिप्चर आपका कर्म ही उसमें बोलेगा, कर्म ही प्रधान है। आइए चलिए अगले केव की तरफ बढ़ते हैं। खैर आपको देख के तो समझ में नहीं आएगा ये कौन सा केव है, पर फिर भी कोशिश करिए, बना बहुत बढ़िया है। अच्छा थोड़ा ब्लैक ब्लैक भी दिखता है, कुछ ब्लैक ब्लैक भी दिखता है। अब बताइए व्हाट डू यू फील, क्या लगता है आपको कौन सी केव हो सकती है? एथिक्स पहले अभी geography और बाकी चीजें कर लेते हैं, एथिक्स भी आएगा मेंस के समय, चिंता मत करिए। बताए क्या लगता है आपको कौन सा, कुछ लग तो रहा है, बढ़िया चीज बना हुआ है ना, कुछ ब्लैक ब्लैक है तो हम जगह पहुंच सकते हैं। उदयगिरी, प्रीति जी का कहना है उदयगिरी, बहुत बढ़िया। अमरावती, मान्या जी का कहना है अमरावती। उदयगिरी, तनु जी का कहना है उदयगिरी है सर। खैर खैर आप लोग इमेज देख के खैर कोई भी इसको नहीं समझ पाएगा कि ये कौन सी केव्स है। आइए देखते हैं कौन सी केव है। This is your Bhaj caves, this is your Bhaj caves. जानबूझ के हम ये चीजें कर रहे हैं क्योंकि प्रश्न जब आएगा तो आप फील गुड करेंगे, अगर नहीं आया तो खैर कोई बात नहीं, क्योंकि मेंस में आर्किटेक्चर लिखने फिर भी काम आएगा। भज केव्स कहां है देखिएगा, इंद्रायणी रिवर के तट पे, इंद्रायणी रिवर के तट पे। अब जानबूझ के हम रिवर ढूंढते हैं, जानबूझ के। Why we have seen one river, और लगभग रिवर का और places का रिश्ता ये लोग ढूंढ रहे हैं, तो अगर आपको पता रहेगा बहुत अच्छा रहने वाला है। इंद्रायणी रिवर आप बस लिख लीजिए, छोटा छोटा नोट्स बना लीजिए। The Bhaj caves are located at Lonavala. खैर घूमने मत चले जाइएगा, लोनावला भी हम आपको घुमा देंगे mad Over Maps के माध्यम से, इमेजेस दिखा देंगे, खुश रहिएगा उसी में। तैयारी पहले कर लेते हैं। 3 kilometre from the Malwali station on the Mumbai Pune road in Maharashtra state. अरे भज केव्स आपका कहाँ है, हम आपको अगर इमेज में दिखाएं तो आप समझ पाएंगे। आ जाइए भैया भज केव्स, आइए, स्वागत है आपका। ये दिख रहा है सबको पुणे, पुणे दिख रहा है क्या? पुणे के एकदम बॉर्डर पे देखिए, पुणे और रायगढ़ के बॉर्डर पे देखिए, आपको दिख जाएगा the Bhaj caves, the Bhaj caves. Pune और रायगढ़ के एकदम डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर पे देखिए, आपको दिख जाएगा भज केव्स, भज केव्स दिख जाएगा। और अगर आप थोड़ा सा ऊपर भी देखेंगे तो आपको एक कार्ला केव्स भी दिख जाएगा, Karla, K A R L A, Karla caves और भज केव्स।
हम इन केव्स का इसलिए चर्चा फिर से कर रहे हैं क्योंकि क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर भी आ सकता है, क्या इंपॉर्टेंस है ये भी आ सकता है, सिर्फ इसीलिए आपको दिखा रहे हैं। अभी हमने आपको दिखाया बराबर केव्स बोध गया, और हम आपको अब दिखा रहे हैं डेक्कन प्लेट्यू का भज केव्स। आइए, तो भज केव्स आपका इंद्रायणी रिवर है, याद रखिएगा। Bhaj caves are India finest example of the Buddhist cave building. अब आप समझिएगा, अगर प्रश्न आता है, गौर से सुनिएगा, कि बुद्धिज्म ने हमें सिर्फ एक फिलॉसफी नहीं दिया है, Buddhism has given that value of architecture that even still can be standing as the epitome of whatever the creativity could be. सिर्फ हमें फिलॉसफी नहीं दिया है, सिर्फ हमें जीने का ढंग नहीं दिया है, उसने हमें आर्किटेक्चर भी दिया है, उसने हमें सीनिक ब्यूटी के बारे में भी बताया है। यह प्रश्न अगर आता है तो आपके लिए लिखना आसान हो जाएगा कि सर देखिए यहां पे ये है, यहां पे ये है, यहां पे ऐसा था, आपको फायदा होगा, इसलिए I am I am telling you, ठीक है। They are in the Pune area near Lonavala, ये आपको पता चल चुका है। Bhaj caves are along the among the oldest caves in western India, dating back to the second century BC. Second century BC, Bhaj caves, second century BC. और देखिएगा, belong to the Hinayana sect of Buddhism. प्रश्न आ गया, हिनायन और महायान दो सेक्ट बन रहे हैं बुद्धिज्म में, खैर और भी है, पर फिलहाल अगर आप कंसंट्रेट करें तो हिनायन और महायान दो सेक्ट बनते हैं। आपसे हमारा प्रश्न है कि अगर हम बोलते हैं कि हिनायन सेक्ट है और यहां पे बुद्धा को रिप्रेजेंट करना है, तो आपका दिमाग क्या बोलेगा? बुद्धा को रिप्रेजेंट कैसे किया जाएगा, उनका इमेज बना के या उनका सिंबल बना के? आपका जवाब क्या है? आपका जवाब क्या है? Let me see, what do you feel over this? आपको क्या लगता है? हिनायन और महायान दो है, अगर हम आपसे बोलें कि बुद्धा को कैसे दिखाया जाता है हिनायना में या हिनायन में, तो आप क्या बोलेंगे? एनीवन? सिंबल ही दिखाया जाएगा, थ्रोन दिखाया जाता है, पत्थर दिखाया जाता है, ये दिखाने के लिए सिंबॉलिक है कि ये बुद्धा का रिप्रेजेंटेशन है, इसको याद रखिएगा। नहीं, इसको याद रखिएगा, हिनायन सिंबल दिखाएंगे। महायान में जाके फिर आपका बुद्धा का पूरा रंग रूप और पूरा उनका दिखाया जाता है शरीर, पर इसके पहले हिनायन में अगर आप बात करेंगे तो थोड़ा स्टॉन्च है, it does not believe in the representation of the Buddha, symbol दिखाया जाता है, याद रखिएगा सिंबल है। आइए, लोकेशन आपने देखा था, cave situated on an important historical trade route that runs eastward from the Arabian Sea to the Deccan Plateau. It's a collection of 22 rock cut caves. खैर ये नहीं आने वाला है। टाइम ऑफ डेवलपमेंट आपको हम बता चुके हैं, देखिएगा second century BC, second century BC. तो अगर अब आपके सामने प्रश्न आता है केव्स का, तो आप समझ सकते हैं कि कुछ केव्स तो नए हैं, जैसा कि हमने आपसे कल डिस्कस किया था, कुछ केव पुराने हैं जैसे कि ये हो गया, और कुछ तो बहुत ही पुराने हैं जिसमें मीजोलिथिक पेंटिंग्स तक भी मिलती हैं। आइए आगे चलते हैं और देखते हैं। One of the significant features of the Bhaj caves are the stupas that are 14 in number placed in a huddle. They are considered to be hold relics of some of the monks who lived and died in the Bhaj caves. तो बिल्कुल भज केव्स लग रहा है कि आपका बुद्धिस्ट मॉन्क को ही डेडिकेटेड है, बुद्धिस्ट मॉन्क को ही डेडिकेटेड है। और यहाँ पे जो रह रहे हैं, जब वो उनका, जब उन्होंने शरीर अपना त्यागा होगा तो उनके रेलिक्स भी वहीं पे मौजूद हैं। ये भज केव्स का बहुत अच्छा एक एग्जाम्पल है। Two of the stupas have a relic box on their upper side while all the stupas are carved very elaborately. आप एक इमेज देख सकते हैं, भज केव्स में उस समय की इमेज है और इसमें रिप्रेजेंटेशन बहुत अच्छे से दिखाया गया है, बहुत अच्छे से दिखाया गया है। और एक चीज याद रखिएगा, भज केव का बहुत ज्यादा रिश्ता नहीं है अजंता से। भज का और अजंता का कोई रिश्ता नहीं है। भज का आर्किटेक्चर अजंता से सम्मिलित नहीं है, ना मेल खाता है। ये मेल खाता है अपने ही तरीके के केव से, जिसका नाम है द कालरा केव, जिसको अभी हम देखेंगे। तो याद रखिएगा, भज का और अजंता का प्रश्न आए कि भज और अजंता क्या एक जैसे हैं? नहीं है सर, याद रखिएगा भज और अजंता एक जैसे नहीं है। भज केव्स में आपका स्तूपा भी दिखता है और कुछ चीजें हम आपको दिखाएं। आइए देखिए, इमेज देखिए आप, बहुत बड़ी बड़ी इमेजेस भी आपको दिखेंगी। और देखिएगा एनिमल्स का भी आपको फिगर दिखता है जिसके ऊपर राइडर्स भी बैठे हुए हैं। ये आपका भज केव का एंट्री है। और एक चीज देखिएगा, ये आपको दिख रहा होगा, ये पिलर्स हैं, पिलर्स है। पिलर्स देखे आप अंदर जाएंगे तो एक स्तूपा आपको दिखेगा, एक स्तूप दिखेगा जमीन पे ही। और ये पिलर्स हैं लगभग इधर भी है और इधर भी सामने एक स्तूप बना हुआ है। स्तूप सिग्नेटरी है कि यहां पे एक रेलिक्स है जो बुद्धिस्ट मॉन्क्स थे, यहां पे बुद्धिस्ट मॉन्क्स के रेलिक्स हैं, याद रखिएगा। ये आपका हिनायन बुद्धिज्म की फिलोसफी पे बना हुआ है your, your Bhaj caves. Sculptures in the Bhaj Buddhist caves have elaborate headdresses, पूरा इलैबोरेट बना गया। आपको इमेज दिख रहा है, इस इमेज में इसको देखिएगा गौर से, अगर आपको दिख रहा होगा तो तबला है, ये तबला है। अरे सेकंड सेंचुरी बीसी समझिए, तबला बज रहा है सेकंड सेंचुरी बीसी में। उस समय भी म्यूजिकल एंटरटेनमेंट और इन सब की चीजें रही होंगी, ये आपको समझ में आता है। And it is an image of women playing tabla, अगर लिखा भी होगा। One of the carvings depicts a women playing the tabla and another doing the dance, indicating that the tabla has been used in year for over 2000 years. वाह क्या बात है, तबला भी आपको यहां दिख गया। अब प्रश्न मान लीजिए आता है, बुद्धिज्म का रिश्ता सिर्फ फिलॉसफी और आर्किटेक्चर से नहीं है, किन्हीं और चीजों से भी है। तो अब आपके सामने आंसर लिखने की शैली है, आपके पास कंटेंट है दिमाग में कि सर बुद्धिज्म ने बहुत कुछ दिया है हमें। अरे ये क्या दिखा रहा है, कुछ उस समय की चीजें दिखा रहा है, कैसे सोसाइटी है, क्या चल रही थी, आप खुद समझ सकते हैं, आप खुद अब अपना आंसर लिख सकते हैं। चीजों को ऐसे करके एक इमेज बनाते चलिए so that you can write an answer. पढ़ा लिखा नोट्स को तो कोई भी राइट कर सकता है, टेप सकता है, उसमें नंबर नहीं है आजकल, आपको ओरिजिनल बनना पड़ेगा। And this is towards your originality. Garlands, jewellery सब इन पे दिख रहा है, देखिए सब इन पे ज्वेलरी भी दिख रहा है, गार्लैंड्स भी पहने हुए हैं। It has some images of animals and inscriptions as names of Buddhist monks as well as some paintings of the Buddha. Buddha का मतलब है उनका सिंबल, उनका सिंबल, क्योंकि हिनायन सेक्ट से रिलेटेड है। पर समाज के चीजों को बहुत अच्छे से प्रदर्शित किया जा रहा है। एलिफेंट्स भी हमें दिखते हैं जैसा कि हमने आपको यहां दिखाया था, और बहुत अच्छा स्तूपा भी बना हुआ है। तो बुद्धिज्म बहुत कुछ हमें सिखाता है। आपके अगर ये प्रश्न आए, you can write this down. आइए, आपने देख लिया है भज, थोड़ा सा आपको कार्ला के बारे में बता देते हैं। The Karla caves and the Bedse caves both are located in the Maval taluk of the Pune district. तो याद रखिएगा, अगर प्रश्न कभी आता है, पुणे में स्थित है आपके दोनों ही, पुणे और रायगढ़ डिस्ट्रिक्ट पे अगर आप दोनों को देखेंगे बॉर्डर पे तो आपको मिल जाएगा भज, ऊपर थोड़ा देखेंगे तो आपको मिल जाएगा कार्ला। ये आप देख लीजिए, ये आपका रहा कार्ला केव्स। आइए, These are the Buddhist caves that were excavated during the first century BC. Both Karla cave and the Bedse caves have an association with the Satvahan dynasty. तो सातवाहन डायनेस्टी यहां इन्वॉल्व है, इतना बस छोटा सा हमें याद रखना है। खैर आप अगर नहीं भी है, क्योंकि एक डायनेस्टी इन्वॉल्व नहीं होती, बहुत सारी डायनेस्टीज इन्वॉल्व होती हैं, तो एक बस याद नहीं रखना है, आप बस इतना याद रखिए। अगर क्रोनोलॉजी पूछे तो भज लगभग ये देखेंगे आप सेकेंड सेंचुरी बीसी से चालू हो जा रहा है भज, आपको हमने यहां दिखाया था। It's has it's dating back to second century BC. Karla या आगे की आप बात करेंगे तो ये लगभग आपका आ रहा है फर्स्ट सेंचुरी बीसी से, it is starting from the first century BC. इतना आपको बस याद रखना है। These caves were excavated from the first century CE. ये क्या आ गया? ओके, फिफ्थ सेंचुरी सीई। तो अब क्या होगा, इन सब पे काम चलता रहेगा, इन सब पे काम चलता रहता है। एक्सकेवेशन, इन एक्सकेवेशन जो हो रहा है इसमें आपका सेकंड सेंचुरी बीसी या फर्स्ट सेंचुरी बीसी से भी पाया गया है, पर इसमें काम चलता जा रहा है। And they can still be found from fifth century, sixth century CE. Karla cave is the largest Hinayana Buddhist Chaitya temple in India. देखिए एक फैक्ट मिल गया, Karla cave is the largest Hinayana Buddhist Chaitya temple in India. The Karla Cave is one of the most famous Buddhist rock cut sites in India with only 15 caves within. The main Chaityagraha or Griha is one among the largest in India. तो जो सबसे बड़ा हिनायन बुद्धिस्ट का चैत्य या आपको एक ऐसा आप जगह जहां प्रेयर कर सकें वो आपको मिलता है कार्ला केव्स में। The Great Chaitya at Karla is the largest rock cut Chaitya in India, याद रखिएगा, मेजरिंग 45 मीटर्स। तो खैर ये एक आपके लिए फैक्ट आ चुका है, इस फैक्ट को आप लिख भी सकते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट फैक्ट। अगर हिनायन बुद्धिज्म का सबसे बड़ा हम चैत्य ढूंढ रहे थे तो हमें कार्ला जाना होगा। कार्ला और आपका भज दोनों मिला हुआ है, एक दूसरे से ही प्रेरित है।
ये आपको बस याद रखना है। आइए, The Grand Chaitya has massive pillars that have figures of males and females mounted on animals such as lions, elephants, etc. It has also stupa in the center. खैर, जो हमने वहां पे बात की थी कि स्तूपा बने होंगे, एनिमल्स आपको दिखेंगे, फिगराइंस दिखेंगी, दोनों सेम है। कार्ला का भी वही स्क्रप्ट, जो भी स्कल्पचर बनता है वैसा ही है, आर्किटेक्चर वही है, वही सेम है आपका भज का भी। तो भज और कार्ला बराबर है, अजंता को याद रखिएगा, ये इनसे सम्मिलित नहीं है, ना इनसे मेल खाता है। Outside the Chaitya, there are two 15 meters high pillars. Only one of them survives today. Four lions adorn the top of the pillars. खैर, उस समय का अगर बात देखेंगे आप तो पिलर्स आर्किटेक्चर तो चालू हो ही चुके थे, मौर्यन समय से ये चल रहे हैं। और जब ये बनने लगते हैं तो कभी आप देखेंगे कि पिलर पे कभी सिर्फ एक बुल है, कभी एलिफेंट है, तो ये सब बनने चल गए, ऑलरेडी चालू हो चुके थे। There is a temple to a local goddess right at the entrance of the main Chaitya, a shrine of goddess Ekavira. The sculptures in Karla cave can be seen in the veranda और या बरामदे में दिखता है, as well as on the pillar capitals inside the Chaitya. इतना याद नहीं रखना है, बस याद जो रखना है देखिएगा, याद रखिएगा। भज केव्स आपका सेकेंड सेंचुरी बीसी से माना जाता है और कार्ला केव्स का निर्माण ऑलमोस्ट फर्स्ट सेंचुरी बीसी से है। अगर दोनों का क्रोनोलॉजी देखेंगे तो भज को ही पुराना देखा जा रहा है, कार्ला को फर्स्ट सेंचुरी बीसी से देखा जा रहा है। खैर, अगर एक चीज आप यहां पे अब ये देखें कि दोनों का स्कल्पचर और आर्किटेक्चर भी बराबर है, एनिमल्स आपको दिख रहे हैं, फिगराइंस दिख रहे हैं, मेल फीमेल डांसिंग भी दिख रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट्स भी आपको दिख रहे हैं, जैसे तबला दिख रहा है आपको, ये सब चीजें आप याद कर सकते हैं। किस सेट को बिलोंग करता है हिनायन बुद्धिज्म को, ये आप याद रख सकते हैं। Only these things that you have to remember, not much. अच्छा, एक नई केव आ गई आपके सामने, ये कोई समझ सकता है कि क्या है? बहुत ज्यादा इसके ऊपर तो हम नहीं बोलेंगे। और ये क्या आपको समझ में आ गई क्या ये कौन सी केव है? कोई बता सकता है क्या ये कौन सी केव है? एनीवन? याद, मतलब ऐसे तो याद नहीं आएगा किसी को भी ये क्या है, क्योंकि आज तक देख के तो कल्चर पढ़ा ही नहीं हमने। आप में से कितने लोग देख के कल्चर पढ़ते हैं, इमेजेस देख देख के याद हो जाता है। चलिए खैर, ऐसे समझ में नहीं आएगा, हम आपको बता देते हैं, ये हमारी नासिक केव्स हैं। फिर से देख लीजिए, नासिक केव्स हैं। हालांकि इमेज भी इतनी साफ नहीं दिख रही होगा, नहीं दिख रही होगी आपकी, पर ये नासिक केव्स है। जहां भी देखिए बड़े-बड़े आपको पत्थर दिखेंगे ना, बड़े-बड़े पत्थर दिखेंगे और उसके नीचे पिलर्स होंगे, ये सब डेक्कन प्लेट्यू का है, ये सब डेक्कन प्लेट्यू का है। ये आपकी नासिक केव्स है जिनका नाम है Pandav Leni cave, Pandav Leni, which is a 24 Buddhist caves in Nasik. They were created the first century AD. तो खीर और नया हो गया। During the Hinayana period, later though the Mahayana sect's impact may be seen in these caves. चालू हुआ हिनायन पीरियड से, पर महायान का इंपैक्ट दिखने लगा।
His presence is expressed in the Hinayana sect through the usage of motifs. Buddha का हमने आपको बताया उनका प्रेजेंस कैसे दिखाया जाता है, सिंबॉलिक है, such as the throne and the footprints. Later on, Buddha idols were sculpted inside the caves, indicating Mahayana Buddhism impact. जैसे ही महायान बुद्धिज्म का इंपैक्ट आएगा तो क्या आएगा? बुद्धा का पूरा स्ट्रक्चर हमें दिखने लगेगा। The site also shows a superb water management system as evidenced by the presence of water tanks carved out of solid rocks. खैर, ये हमारे नासिक केव्स थे, इसको आपको याद रखना है। नासिक केव्स हमारे चालू हुए थे हिनायन पीरियड के ही दौरान। तो लगभग जब ट्रांजिशन हो रहा था बीसी से एडी में, वही समय होता है कि बुद्धिज्म का भी महायान और, अ, हिनायन बनने लगता है। हिनायन थोड़ा स्टॉन्च था और वो अपने जो बुद्धा को दिखाएंगे वो दिखाते हैं मोटिव से, सिंबल से। महायान में दिखाया जाता है बुद्धा का पूरा, अ, बना के शरीर दिखाया जाएगा, हेलो दिखाया जाएगा, ये सब महायान का बाद में चालू होता है। ये तीनों ही केव्स जो आज हमने देखे हैं ये हिनायन को डेडिकेटेड थे। आजीविका को बराबर केव्स डेडिकेटेड थे। आज के लिए आपको बस इतना याद रखना है। हम बस आपको एक चीज पूछना चाहते हैं कि ये जो पांडव लेनी केव्स है, आप अब याद कर लिए कि पांडव लेनी केव्स का ही नाम है नासिक केव्स। पर आपसे एक और चीज हम पूछना चाहेंगे कि पांडव लेनी केव्स का क्या मतलब है कि ये महाभारत के पांडव से रिश्ता रखते हैं, ये मतलब है? क्या बोलना चाहेंगे आप लोग? क्या ये पांडव लेनी केव्स पांडव जो महा, उसमें महाभारत में मेंशन है उनसे रिलेटेड है या नहीं? आपका क्या कहना है बताइए। What would you से? तनु जी का कहना है यस, बाकी लोगों का क्या कहना है? यस, यस, सबका यस आ रहा है? कोई कुछ बोलना चाहेगा? नो। प्रश्न सिंपल सा आ सकता है, आ सकता है, इसलिए आपको बता रहे हैं। पांडव लेनी केव्स में जो पांडव अर्थ है वो कहीं से भी महाभारत के पांडव से लेना देना नहीं है, उसका, उसका, उसका पांडव से लेना देना नहीं है, याद रखिएगा। ये पांडव लेनी केव्स नासिक केव्स हैं, इनका नाम ऐसा जानबूझ के पड़ गया, कैसे हम बताते हैं। एक्चुअली अब एक कलर होता है, थोड़ा येलोइश कलर है, जिसको पुंडरू कहा जाता है, पुंडरू। ये पुंडरू धीरे धीरे इतना ज्यादा अभंग हो गया कि ये पांडव पांडव बनने लगा, पुंडरू पुंडरू करते करते पांडव होने लगा, इसीलिए इसका नाम पांडव लेनी केव्स पड़ गया। हालांकि इसका रिश्ता पांडव से नहीं है, इसीलिए हम आपसे बस पूछ लिए, आपके दिमाग में रहे। So that would be all from my side today. मिलते हैं कल हम लोग फिर से mad over maps में, और, और भी सेशन सब तो आ रहे हैं, आपसे सभी मिलेंगे। आज 12 बजे भी एक सेशन है geography पे फोकस करते हुए कि कैसे रिवाइज करना है, ठीक है। तो मिलते हैं आप लोग से थोड़ी देर में फिर से हम, और बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। geography जिनका ऑप्शनल हो एक बार कांटेक्ट कर लिया, 2292 पर मंथ है, आप जैसे सीएमसी लगाएंगे आपका हो जाएगा 2063 पर मंथ। स्टोर हमारा खुल चुका है दिल्ली और जयपुर में, आप जब चाहे वहां विजिट कर सकते हैं, आनंद ले सकते हैं चीजों का। और हमारी टेस्ट सीरीज भी चल रही है, आप उसका आनंद ले लें। 15 तारीख को हमारा टेस्ट होने वाला है, अगर आप सेंटर आसपास है तो ले सकते हैं, अगर आप ऑनलाइन देना चाहें तो मोस्ट welcome there also.
और बैचेस कुछ हमारे स्टार्ट हो रहे हैं, आप देख सकते हैं from eleventh of May and we are also having these batches mission one year. ये हमारा चालू हो रहा है इलेवेंथ ऑफ मे से, mission two year and mission one year. आप इसमें भी भाग ले सकते हैं। Why choose us? I think कोशिश की जा रही है आपको बहुत अच्छा देने की, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। खुश रहिए, प्रसन्न रहिए और निरंतरता ही सफलता की कुंजी है, जो निरंतर है वही सफल है। तो याद रखिएगा, मिलते हैं आपसे जल्दी और बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का। बारह बजे हम लोग मुलाकात करते हैं और जो इस बार दो हज़ार बाईस का एग्जाम दे रहे हैं उनके लिए geography का एक डिस्कशन कर लेते हैं, क्या क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है और उस पर एक स्ट्रैटेजी बना लेते हैं, ठीक है। Thank you so much, take care, जय हिंद। अपना ध्यान रखिएगा और पढ़ते।